Hello friend, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आप लोगों के लिए एक recipe लाए हैं। आज आप लोगों को हम हरे मटर की एक टेस्टी recipe बताऊंगी। जैसा कि आप वीडियो में देख ही रहे हैं कितना ही टेस्ट लग रहा है देखने में। यह बनाना ज़्यादा इजी है और 10 मिनट में बन के रेडी हो जाता है। यह सब्ज़ी ठंडी के मौसम में खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार भी होता है, इसलिए मैंने यह सोचा कि ये वीडियो आप लोगों के साथ क्यों ना शेयर किया जाए। यहाँ पर मैंने हरा मटर लिया हुआ है और देखिए यहाँ मैं टमाटर का पेस्ट ली हुई हूँ। यहाँ पर मैंने दो टमाटर मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया है और देखिए यहाँ मैं दो ऑनियन का भी पेस्ट बना ली हूँ अच्छे से। इसे मैंने मिक्सी जार में ही ग्राइंड किया था। यहाँ पर कुटी हुई चार हरी मिर्च ली हुई है, सात से आठ काले लहसुन लिया हुआ है और यहाँ पर तड़का लगाने के लिए जीरा लिया हुआ है मैंने। यहाँ देखिए मैंने टमाटर को भी पानी में अच्छे से वॉश कर दिया हुआ है। तो चलिए बनाते हैं इसे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया हुआ, उसे गर्म होने के लिए रख दिया था। उसमें हम ऑयल डाल रहे हैं। आप यहाँ पर कोई भी ऑयल ले सकते हैं। उसमें हम ये तड़का लगा रहे हैं। इसको पलटे के हेल्प से चला देंगे। इसको हम अच्छे से चलाएंगे जिससे कि ये चारों तरफ से रेड हो जाए अच्छे से। थोड़े से पकने के छोड़ देंगे, फिर इसे हम चला लेंगे। ये देखिए इसका कलर बिल्कुल ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम ऑनियन का पेस्ट डालेंगे। देखिए मैंने पेस्ट यहाँ पर डाल दिया ऑनियन का। अब इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। पलटे के हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। इसे थोड़ा सा पका लेंगे हम। अब यहाँ पर हम टमाटर का पेस्ट डालेंगे। कि मैंने यहाँ पर टमाटर का पेस्ट डाल दिया हुआ है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करते हुए ऐसे ही पका लेंगे अच्छे से। इसको बिल्कुल चारों तरफ से अच्छे से चलाएंगे जिससे कि कहीं चिपके ना। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। यहाँ मैंने वाई इंडिया वाला गरम मसाला लिया हुआ है, इसको इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ आप अदर सब्जी मसाला ऐड कर सकते हैं, आपको पसंद हो तो ऐड करिए, ना मत ऐड करिए। यहाँ पर हल्दी ऐड कर देंगे आधे चम्मच। इस सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। देखिए हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको अच्छे से हम भून लेंगे जिससे कि मसाला अच्छे से पक जाए और इसका टेस्ट भी अच्छा है। अगर मसाला कच्चा रह जाता है तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है, इसलिए इसे हम पकाएंगे अच्छे से जब तक कि ये चारों तरफ से ऑयल ना छोड़ दें। देखिए हमारा ऑयल छोड़ दिया है सब तरफ से। इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। इसमें मैंने टमाटर का पेस्ट बनाया था, उसी से हम पानी ऐड करेंगे एक कप। अब इसमें हम नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार। नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम।
देखिए नमक अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें हम मटर डालेंगे। देखिए हम इसमें मटर ऐड कर दे रहे हैं। हम मटर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे चलाते हुए। देखिए मटर भी हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको हम पका लेंगे। इसे हम बीच बीच में चेक करते रहेंगे कि इस पका कि नहीं हमारा, इसको अच्छे से चला लेंगे चारों तरफ से। देखिए हमारा अच्छे से पक गया और यहाँ सूख भी गया अच्छे से। देखिए कितना प्यारा सा कलर आया है और देखने में कितना ज़्यादा यम्मी लग रहा है। चलिए आप लोग को हम एक प्लेट में इसे निकाल कर दिखाते हैं। देखिए मैंने यहाँ एक प्लेट में निकाल लिया इसे। देखिए कितना प्यारा सा कलर लग रहा है और देखने में यम्मी भी लग रहा है एंड टेस्टी भी लग रहा है। आप अपने घर पे एक बार ज़रूर बनाकर इसे ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको हमारे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।